नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Bhaskar Chate, motivational speaker, corporate trainer और ऑथर। पिछले कुछ कॉर्पोरेट सेशंस में मुझसे एक सवाल पूछा गया पार्टिसिपेंट से। सवाल ऐसा था कि सर ऐसी कौन सी किताबें हैं जो हमने पढ़नी चाहिए, ऐसी कौन सी किताबें हैं जो हमारी लाइफ बदल सकती है। तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए ताकि ये इंफॉर्मेशन आप तक भी पहुंचाई जा सके। तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं फाइव ऐसे बुक्स, पांच किताबें जो आपकी लाइफ बदल सकती है, जो आपको इंस्पायर कर सके, जो आपको मोटिवेट कर सके, जो आपको शक्ति दे सके। वीडियो के शुरुआत में आपको मैं कहना चाहूंगा, ये पांच किताबें मैं जो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये पांच किताबें सेल्फ हेल्प इंडस्ट्री इस कैटेगरी से डिराइव है, इस कैटेगरी से आती है। ये जनरल पांच किताबें नहीं है। सेल्फ हेल्प इंडस्ट्री की पांच अच्छी किताबें मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा जो पढ़ने के लिए भी इजी है, समझने के लिए भी इजी है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज ये दे सके। तो नंबर पाँच पे है greatness guide. Greatness guide Robin Sharma, जो एक वर्ल्ड फेमस ऑथर है, लाइफ कोच है, इन्होंने ये किताब लिखी है। आपने इनकी किताब the monk who sold his Ferrari सुनी होगी, बहुत फेमस किताब थी दोस्तों ये। ग्रेटनेस गाइड मेरी तरफ से फेवरेट है, मेरी ये फेवरेट है। क्यों फेवरेट है? बिकॉज लाइफ के शॉर्ट लेसन्स ये देने की कोशिश करती है। हर एक पन्ने में क्वालिटी, बहुत सारे क्वालिटी समझाई गई है ग्रेटनेस के रिगार्डिंग। हर एक पन्ना आपको शक्ति देने की कोशिश करता है, आपकी लाइफ बना देगा दोस्तों। लाइफ के वैल्यूज हो, बिलीफ सिस्टम्स हो, पीपल, एक्सीलेंस, ग्रेटनेस के सारे कीवर्ड्स ये किताब डिफाइन करती है। बहुत ही बढ़िया किताब है। नंबर चार पे आती है the habit of winning. Prakash Iyer, one of my favourite author, जिन्होंने किताब लिखी है द सीक्रेट ऑफ लीडरशिप, उन्हीं की किताब है द हैबिट ऑफ विनिंग, जीतने की आदत। अगर आप हिंदी में सर्च करोगे इसका नाम है जीतने की आदत। बहुत जबरदस्त ऑथर है जो मास्टर है स्टोरी टेलिंग में, बहुत अच्छी तरीके से स्टोरी बताते हैं, इतना सिंपल लैंग्वेज में बताते हैं कि आप बहुत सारे लेसन्स इसमें से ले सकते हैं। बुक की खासियत यह है दोस्तों कि कोई भी चैप्टर खोल लीजिएगा, एक दूसरे से ये चैप्टर कनेक्टेड नहीं है, कोई भी चैप्टर का कोई भी पन्ना खोल लीजिएगा, जब भी आप पढ़ने लगोगे आपको ये कनेक्ट करेगी, आपके अंदर ये आग जला देंगी, लाइफ के लेसन्स देने की कोशिश करेंगी। बहुत सारे फेवरेट स्टोरीज, मेरे पर्सनल फेवरेट स्टोरीज, जैसे नवजोत सिंह सिद्धू का स्टोरी है, सचिन तेंदुलकर वाला जो मैं खेलेगा आपको स्टोरी मालूम होगा, प्रकाश अय्यर सर की बुक में ही लिखा है। अदर स्पोर्ट्स, बिजनेस रिलेटेड सारे अलग अलग मोटिवेशनल स्टोरीज इस किताब में दी है। पढ़ने के लिए इजी है, आपके अंदर इंस्टेंट एनर्जी, इंस्टेंट पावर देने में ये सक्षम है दोस्तों किताब। नंबर तीन पे आती है गोल्स। अगर आप लाइफ में गोल का पीछा कर रहे हो, गोल कैसे सेट करने हैं, गोल सेटिंग के आसपास अगर आप कंटेंट ढूंढने की कोशिश कर रहे हो, तो गोल्स ये किताब बेस्ट है। मेरे रैंकिंग पे ये तीन नंबर पे आती है। ब्रायन ट्रेसी बुक के ऑथर है, वर्ल्ड के लीडिंग Corporate Trainer है। ये बुक आपको गोल्स रिलेटेड टॉपिक में पूरा डेप्थ में नॉलेज बताने की कोशिश करती है। हाउ टू सेट गोल हो या वाई टू सेट गोल, ये सारे एरियाज गोल सेटिंग के आसपास सारे प्रोसेस को इसमें दिया है, बहुत अच्छी तरीके से दिया है। गोल सेटिंग के बेनिफिट्स भी इसमें दिए हैं। हर एक चैप्टर में आपको interesting stories, interesting steps, interesting process आपको इसमें दिखाई देंगे। तो ये बुक भी आप पढ़िए। गोल सेटिंग मैं कहूँगा हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है। ये बुक पढ़ने से आपकी लाइफ बदल सकती है। नंबर दो पे आती है इमोशनल इंटेलिजेंस। इसके ऑथर है डैनियल गोलेमन, एक बहुत प्रसिद्ध कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट है। दोस्तों, किताब थोड़ी सी पढ़ने में डिफिकल्ट है, मैं मानता हूँ किताब थोड़ी सी डिफिकल्ट है, लेकिन एक दो बार पढ़ने से बहुत सारे लेसन्स आप इसमें से ले सकते हैं। ह्यूमन माइंड्स हो, इमोशंस हो या इमोशनल इंटेलिजेंस हो, एंगर कंट्रोल हो, इमोशनल कंट्रोल या सेल्फ motivation, ये सारे टॉपिक्स को बहुत खूबी से ये किताब डिफाइन करती है। दोस्तों, बहुत सारी किताब मैंने पढ़े हैं, मैंने देखा है इसी के ऊपर से बहुत सारे किताब भी लिखे गए हैं, क्योंकि ये किताब एक मास्टरपीस है दोस्तों। बहुत ही सुंदर तरीके से रिसर्च किया है डैनियल गोलेमन ने। तो हमारे रैंकिंग पे ये किताब आती है नंबर दो पे। नंबर एक पे किताब आती है यू कैन Win. भारत की सबसे पहली सेल्फ हेल्प बुक है दोस्तों ये। किसने लिखी है? तो शिव खेरा, भारत के प्रसिद्ध motivational speaker शिव खेरा, इन्होंने ये बुक लिखी है। बहुत ही जबरदस्त किताब है, पढ़ने में सिंपल है, इसमें से कंटेंट लेने में सिंपल है और आपको ये बहुत कुछ सिखा सकती है। क्या है इस बुक में? शॉर्ट स्टोरीज दिए हैं, बहुत ही शानदार तरीके से छोटे-छोटे स्टोरीज दिए हैं और अंत में इसके लेसन्स भी दिए हैं। एटीट्यूड के बारे में बताया है, पॉजिटिव माइंडसेट के बारे में बताया है, ऑप्टिमिज्म के बारे में बताया है, हैबिट्स जैसे बहुत सारे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के टूल्स इसमें दिए गए हैं। लाइफ में अगर आपको जीतना है तो यू कैन Win ये किताब आपने पढ़नी ही चाहिए, आपकी लाइफ ये बदल सकती है। और मैंने भी एक पर्सनली किताब लिखी है, the winning edge, the champions mindset. अगर आप जीतने के राह पर है, अगर आप जीतना चाहते हो कोई भी फील्ड में, तो ये किताब आपको मदद करेगी। इस किताब में मैंने डिस्कस किया है मास्टरी टूल्स, यानी कोई भी चीज में मास्टरी, कोई भी चीज में एक्सीलेंस कैसे प्राप्त करें, इसके बहुत सारे टूल्स इसमें डिस्कस किए हैं। बिहेवियर अगर आप सुधारना चाहते हो तो बिहेवियर के कुछ टूल्स इसमें डिस्कस किए हैं और इमोशनल मैनेजमेंट के ऊपर भी कुछ टॉपिक्स इसमें डिस्कस किए हैं। तो ये किताब भी आप पढ़ सकते हैं। ये किताब अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपके हिसाब से सेल्फ हेल्प इंडस्ट्री के पांच ऐसी किताबें जो हर किसी ने पढ़नी चाहिए, लाइफ चेंजिंग किताबें, आप भी कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए। वीडियो को शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए I am signing off. Thank you so much. जय हिंद।